तो आज की इस वीडियो में हम एक inverter trolley की unboxing करेंगे और इसको जो है मैं assemble करके भी बताऊँ कैसे assemble होती है और इसकी खासियत क्या है इसके features क्या है ये सारी जानकरिया जो है आज की इस वीडियो में मैं आपको दूँगा तो ये देखिए ये जो है build skill बालू की है build skill trolley for inverter and battery मतलब इसमें आप inverter भी रख सकते हो और battery भी रख सकते हो तो देखिए इसका जो price के बारे बात करें तो इसका price है 2499 मतलब 500 रुपे की है लेकिन ये discount के साथ आपको करीब 1250 के आसपास पढ़ जाएगी तो देखिए discount 250 रुपे में खरीदी है और इसको अगर आपको खरीदना है तो मैं नीचे link के देदूँगा description में तो दर से click करके इनकी website से आप इसको खरीज सकते हो या फिर इनका contact number भी है तो इनको contact करके आप पूछ सकते हो और खरीद भी सकते हो तो इस परकार से देखिए आप देख र हो जाएगा तो देखिए इसमें revolving wheel मिलते हैं इस प्रकार से आपको spanner से या फिर जो पाना होता है उससे tight करना होता है तो देखिए मैं कोई professional नहीं हूँ लेकिन फिर भी बहुत easy है इसको assemble करना बहुत easy है DIY आप कर सकते हो तो इधर में कोई भी professional नहीं हूँ ना ही मैंने आ मैं fast forward करके बता देता हूँ और कुछ इस प्रकार से जो है आपको assemble करना होता है आप screen पर देख रहे होंगे और इसमें जो है या इसके ऊपर जो है आप battery को रखोगे inverter की जो batteries होती है उनको रख सकते हो तो इस प्रकार से देखिए इसको tight करना पड़ता है और screw इसमें ही मिल मिलेंगे फ्री मिलेंगे आपको और revolving wheel मिलेंगे बगी जो spanner बगेर आपका होना चाहिए तो बहुती easy है मुझे भी जो है काफी आसानी हुई इसको assemble करने में कोई मुझे मुझे नहीं हुई है तो कुछ ही nut रहते हैं या यह screw रहते हैं जो कि tight करना होते हैं आपको तो आपको कोई बहार से बुलाने की ज़रूरत नहीं आप खुदी कर सकते हो और यह जो iron body में होती है तो इस प्रकार से देखिए assemble हो जाएगी और ऐसे जो है आपको इस प्रकार से दिखेगी यह और six month की इसमें warranty भी मिलती है कभी कोई problem होती है तो आप company से contact कर सकते हो छे मैने की warranty यह तो मतलब काफी अच्छी बात है कि हमको trolley में warranty भी मिलती है तो इधर देखिए इसमें जो है आप battery और inverter दोनों रख सक इसकिल का है यह trolley और यह काफी लोहे का है तो काफी मजबूती रहेगा metal है लोहा है तो यह देखी यह मेरा inverter है और यह देख सकते हो आप यह inverter जो रखा हुआ है luminous company का जो है यह trolley है और fiber body की है plastic की है तो यह तूट गई है इस प्रकार से आप देख सकते हो वो थोड़े से क प्रफर करूँगा कि आप metal यह लोहे का ही लें क्योंको यह आप देख सकते हो मेरे यह जो घर का inverter है इसका जो यह stand यह trolley हम इसको बोलें तो इसका क्या हाल हो गया है तो यह fiber body मेरे खालते success नहीं है जितना की जो metal यह iron की body रहती है तो इसको जो है मैं अभी यह लोहे की जो inverter है यह तो मैं भी आपको prefer करूँगा कि आप भाई यह जो है metal body यह iron body वाला अगर trolley लें तो बहता रहेगा नहीं तो plastic का कोई भरोसा नहीं है fiber का यह तूट सकता है तो इस परकार से देखिए मैं रख दिया है और दो battery है मेरा काफी जो है 2 kb का inverter है और इसके लावा 2 batteries है त तो आराम से रखा हो गया है और अगर आपका 1 kb का है तो फिर तो कोई tension ही नहीं है जब मैंने 2 kb का रख दिया है तो तो अगर आपका भी 2 kb का है या फिर 1 kb का भी है तो मैं prefer करूँगा कि आप यह लोहे वाला लें तो बहतर रहेगा तो यह build skill company का है और काफी जो है इनवर्डर को हालें कि इसके जो पईये बगेरा है इसको आप move भी कर सकते हो और इसमें नीचे जाडू बगेरा सफाई भी कर सकते हो आप इतनी जगे दी गई है और बाकी आपको और अधिक जानकारी चाहिए तो इनकी website विजिट करें या फिर इनसे आप contact भी कर सकते हो website पर इनका number दिया गया है और काफी जो है अच्छा customer support है और बाकी online payment करके आप इसको खरी सकते हो UPI से, card से, patium से तो इधर मेरे वीडियो खतम होता है और अगर आपको इस टाइब से और वीडियो देखना है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजीगा फिर में लेंगे नेक्स वीडियो में जब तक आप बने रही है और देखते रही है आपके अपने चैनल में knowledge for tech